एनिमेशन ध्रिकिंग हमारे गेम में बहुत ही इंपोर्टन रोल ब्ले करता है कोई भी आप गेम बना रहे हो या भले ही वो कार गेम हो या फिर हमारा करेक्टर जो है वह उसका गेम हो सकता है 3-D characters का तो एनिमेशन रिकिंग आप कह सकते है ऐसे कि अगर कोई एक इवेंट हो रहा है आपका एनिमेशन जो है आपका एनिमेटर जो चारेक्टर है वह उस इवेंट को देखना चाहिए अगर ब्लास्ट होता है तो उस साइड पर देखना चाहिए भले ही वह हमारा अलग वाला एनिमेशन जो है वह जाना जाता है एनिमेशन जो है वह बहुत ही की तरफ से आया है बहुत ही पहले था लेकिन यह बहुत ही इंपोर्टन है अगर आप एक 3D गैम बना रहे हो तो कैसे मैं आपको बताता हूं यह गेम आप देख सकते हैं जैसे यह जो एंड रिजल्ट है आपको यहां पर देखी रहा होगा तो यह प्लेलिस्ट बहुत ही मुल्टी एंप कोंस्ट्रेंट एक हमारा बेशिक सरी है तो सीं आपर में पर मैंने कड चैरक्टर लिया है करेक्टर और उसके उपर इक अनिमेटर लगा वा हुआ आप कोई भी डाल सकते एनिमेशन के उपर ऑपर मिक्समो में ने पहले एक वीडियो बना के रखा है आप जाकर चेक कर सकते कि एक मिक्समो से एक वीनडो है ऐनिमेशन ड्रिगिंग अगर आपको यह आप्षिण नहीं दिख रहा है तो कैसे डाउन लोड करना विक्समोस विन् कि अगर यह इंपोर्ट सो यहां पर पर किछा में पर मंख में यहांपर पי अदर जांगा तो यहांपर तो यहां पर जो अधन है जाए उपर पर सब्सक्रीट कर यह हुआ पर ऑन लगान वह जो है आप पर अब वह आप His इस पार गएच्वा पर जो इसके अंदर आप देख सकते हैं जो पूरा हमारा बोन्स और देख यह को आप बढ़ा चते हैं मैं उसका यहां इतकर बढ़ा हो सकता मैं इसे मीन आप लाइन भी ले सकते हैं एक दम थिन लाइन है यहां से एकदम स्ट्रेट आ रहा है तो और आप पर प्राइमिड शेप ही रखोंगा तो सबसे अच्छी बात यह कि मैं इसे सिलेक भी कर सकता हूँ और हाथ को आगे पिछे जो कुछ है वो भी कर सकता है रोटेट कर सकता हू फिंगर 2, 3, 4 सब कुछ यहां पर आ जाता है आप मारे इसे ओके तो मैं सीन को सेफ करता हूँ और यहां पर अभी सबसे पहले आपको एक रिग लगाना है आप अगर चाहते कि कोई एक बॉम ब्लास्ट होता है तो हमारे क्यरेक्टर जो है वो उस बॉम ब्लास्ट की तरफ यहां पर यहां पर रिग बिल्डर आ जाता है हमारा जो मेन क्यरेक्टर है उसके उपर एक रिग का जो कंपोनेंट है वह पहले से ड्राइग और रहता है तो यह वाला रिग आ गया यहां पर वेट आ गया आप 10 कर सकते स्टार्टिंग में इसे रखिए ज्यादा जिरो अग है वह हम अलग-अलग पोजिशन में मूव करेंगे तो यहां पर मैं राइट क्लिक करूंगा एक क्रियेट एंप्टी करूंगा पर आ जाएगा इसका हम नाम दे सकते हैं एम मैंने आपर नाम दे दिया है इसका अभी इसके उपर एक कंपोनेंट करेंगे अभी अगर मैं और बहुत सारे सिं reaction सा जाते तो अकता आंकर में आपको बताते तो क कौन सा आपजेक्शे है जो आपको करना है तो यह आपको यहां पर बदेगा तो मैं जाओंगा यहां पर रूट में रूट में पत Lexus मैं में कि अंदर है यहाँ पर ऑचुक है में हड़ांगा है यहाँ पर रागन ट्रॉक करूंगा हमारे हैं ड्रos है तो आमें बस वाई को ऐसे टर्न होते हुए दिखाने तो वर्ल्ड रखेंगे तो भी चलेगा अभी सोर्स ऑब्जेक्ट के लिए क्या करना है आपको आप यह क्यारेक्टर कहां पर देखना चाहिए यह आप रूंटाइम पर यह जितने चाहिए उतने आप क्रियेट कर सकते यहां पर कहाँ पर हमारा गित जो है हुआ देखना चाहिए है तो मैं इसे निकाल देता हूं इसे निकाल दिये यह फिर उंट करूंगा टार्गेट आप मैंने लगा दिया और इसे हम कोई गिजमो दे देंगे यह वाला लेट्स से राट कलर देदेंगे और यह बन गया है टार्गेट आप देख सकते हैं ग्रेट तो यह जो है अभी हर बार जो भी है वो इसे ही देखता रहेगा तो मैं अभी इसे जूम आउट करता हूँ थोड़ा सा गैट यहाँ पर दिखने रहेगा मैं इसे जो है मैं यहाँ करूंग गार गैँ कैसे Π chiar मैं ये सब्कर्थ हो यह लेकिन हमारा जो करेक्टर है वह रखे पास हो दोग लाफ अगर मैं यह क्याता हूं यह देखिए character वहाँ पर ही देख रहा है अभी इसमें एक problem है एक problem क्या है मैं आपको बता देता है यह इसके target के पीछे अगर ले लिया तो यह देखिए इसका जो face है वो कैसा हो जाता है यह देखिए यह बहुत ही बड़ा सकते हैं यहां पर हम लोग उसे stop कर देंगे यहां फिर हम लोग एक और सेट कर सकते हैं यहां पर settings के अंदर मिनिमम लिमेट जो 180 डिगरी आप पुरा घूम सकते हैं लिमिट भी 180 डिया है तो में ह्याँ पर 90 कर देता हूँ तो ज्यादा से ज्यादा 90 मूव हो सकते हैं एंद नेक्स्ट में हममने 9 करता हूँ अबहिकी करता हूँ फ्ता हमरा जाट है और closing करता हूँ घन्क लांगocyδ लिए फ़ितैविकिश् occasion मूव होगा जादा मूव बिनकुल भी नहीं होगा तो हमार जो प्रॉब्लम का सुलूशन है वो मिल चुका है हमें यह देखिए ग्रेट तो मैं इसे जितना भी उपर ले सकता हो यह देखिए उपर ले लिया मैंने इस साइड ले लिया कि अगर हम इसे और पीछे लिए यह बहुत ही जादा हो रहा है तह इसके लिए हम क्या कर सकते हम जो है इसका व कम कर सकते तो आप देख सकते है एक वेट कम्पोंट नंट आता ह वेट प्रपर्टी आते i आप इससे कम जाधा कर सकते हैं वह कितना आपका जो character है वह उस साइड को जाधा weight या आप सकते हैं जाधा भाव किसको देना चाहिए तो मैं यहाँ पर head एम के ऊपर भी आप देख सकते हैं यहाँ पर इसके ऊपर भी weight है and also source object जिस object को ज्यादा बाहर देना है उसका भी यहाँ पर मौजूद है तो मैं इसे जो है वो थोड़ा सा कम कर देता हूँ यह देखिए let's say 0.7 and इसे जो है वो ज्यादा करेगा अगर मैं प्ले करूंगा यहाँ पर तो थोड़ा ही मूव करेगा as compared to target यह देखिए मैं आपर टार्गेट ले रहा हूँ जिसे मैं करूंगा यह देखिए पूरा मूव नहीं करेगा यह थोड़ा सा ही जो है मूव करेगा यह देखिए बहुत पीछे जा चुका है लेकिन यह वहाँ पर नहीं देख रही है अगर आप समझ ही गए होंगे कि कैसे character animations काम करते है अगर मैं head aim जो है उसको अगर 0.32 कर देता हूं तो यह देखिए हमारा target जो है वो भले ही कही पर भी जाए वो उससे ज़्यादा वाव नहीं देगा यह देखिए हमारा character जो है perfect आ चुका है यह देखिए जो है 0.3 तक ही value दे रहा है यह देखिए मैं जितना भी बीचे जाओ वो उतना ही move हो रहा है तो आप इसे बहुत ही easily यहापर कर सकते हैं लेकिन अभी यह जो character है यह सिर्फ face ही move कर रहा है तो वो कुछ काम का नहीं है अगर वो पूरा face थोड़ा सा हम जैसे ही भूमते है त तो उसके लिए क्या कर सकते हैं कि यहाँ पर तो 0.7 दे दिया है मैंने यहाँ पर हम वह नहीं रखेंगे क्योंकि हैड़ कॉंस्ट है उसे हम directly 0.7 कर देता हूं मैं तो मल्टी यहाँ पर कर दिया अभी है जो है उसको मैं duplicate कर देता हूं और इसका नाम दे दूंगा चेस्ट एम तो चेस्ट एम है यहाँ पर एंड चेस्ट एम जो है वो मैं यहाँ पर 0.4 कर दूंगा और हमारा टार्गेट जो है वो टार्गेट ही रहेगा और अल्सों हमारा जो भी हैड है वो हैड़ा भी नहीं चाहिए अभी हमें चाहिए चेस्ट तो मैं देखूंगा य नेक, हेड, अपर आम, पूर आम्स, ओके तो यहां पर हमें चेस्ट नहीं, यहां पर स्पाइन है, हमारा तो स्पाइन चाहिए, हमें मेन, तो यहां पर हम लोग अरल, मुव करें, जाल पर आम, अ हमारा है, तो मैं सेफ करता हूँ, इसे हम प्ले करेंगे, ओके, यہां यह हम प्लेट को मैं यहां से ट्राइगन ड्राप करता हूँ, यह देखिए, जो भी है, हमारा मुव हो रहा है, हमारा जो चेस्ट है वो भी उसके साथ ही movement कर रहा ओके यह देखिए पूरा चेस्ट है वो move हो रहा है और उसके साथ में जो bone rick के hands भी है आप देख सकते हैं यह हाथ जो है यह भी उसके साथ में move हो रहा है ओके और अगर मैं इस target को पीछे ले लता हूं यह देखिए हमारा जो भी character है वो पूरा body उसका move हो रहा है इसको भी अगर पीछे लेके जाए तो यह वैसे direction में move हो रहा है लेकिन आप इसे weight की तरह से weight की जैसा आप नहीं आप पर 0.4 किया 0.3 अगर मैं कर देता हूं तो chest time जो है वो अलग से हो जाएगा तो मैं आपर target set करूँगा यह देखिए ग्रेट हमार जो code है वो exactly जैसे हमें चाहिए वैसे काम कर रहा है मैं यहां पर बस हमारा जो character है उसके ओपर का bone render निकाल देता हूं यानि कि आपको perfectly निखाई देगा यह देखिए यहां से है तो हमारा जो भी body language है वो पूरा चेंज हो रहा है ओके तो यह था guys multi aim constant next video में आपको बताऊंगा कि अलग अलग video जो भी आपने start में देखा था वो सारे के सारे में आपको बताऊंगा कैसे करना है जो gun के उपर hands है वो कैसे आपको लाने एक तो यहा कहां पर आपका हाथ रहना चाहिए जो कि reload के time पर वकरा help करता है तो यह सब आपको मैं इस playlist में बताऊंगा animation dragging के till then thank you so much for watching this video अगर आपको पसना है तो like कीजिए, share कीजिए and subscribe भी कीजिए, so till then we'll meet in the next video